Doctor Qamar Abbas Zaidi. Dear students, मैं इंपॉर्टेंट Diagrams को मार्क कर रहा हूँ, इन्हें आप याद कर लीजिएगा। स्क्रीन पर ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम है। स्क्रीन पर ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम का डायग्राम है। इस डायग्राम में एलिमेंट्री कैनाल को शो किया गया है, सिलेबरी ग्लैंड को भी शो किया गया है। ये डायग्राम ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। पैरोटिड ग्लैंड को मार्क कर लें और सबलिंगुअल ग्लैंड को मार्क कर लें। नेक्स्ट डायग्राम पर आते हैं हम। नेक्स्ट डायग्राम में arrangement of different types of teeth है, इस डायग्राम को छोड़ दें। Anatomical region of human stomach, इसको मार्क करें। फंडस, कार्डियक, बॉडी और पाइलोरिक। नेक्स्ट डायग्राम पर आ जाइए आप। डायग्राम रिप्रेजेंट, तीसरे डायग्राम पर आ जाइए, थर्ड डायग्राम है ये। ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है। Diagrammatic representation of transverse section of gut, ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क करें। सिरोसा, सर्कुलर मसल्स लेयर, उसका लॉन्गिट्यूडनल मसल्स लेयर, फिर सब म्यूकोसा, म्यूकोसा और ल्यूमेन है। नेक्स्ट डायग्राम देखें। A section of small intestinal mucosa showing villi, इसको छोड़ दें। नेक्स्ट डायग्राम पर आ जाएं। स्क्रीन पर जिस पर डायग्राम आ रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट डायग्राम है। इसमें आपको मार्क करना है pancreas gland, common hepatic duct, common hepatic duct को मार्क करें और कॉमन बाइल डक्ट को मार्क करें। हिपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट को मार्क कीजिए, हिपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट को मार्क कीजिए आप, ठीक है, and duodenum. Next, next diagram है, ये डायग्राम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये रेस्पिरेटरी सिस्टम का डायग्राम है। इसमें एपिग्लॉटिस, लैरिंग्स और ट्रैकिया को मार्क कीजिए आप। प्लूरल मेम्ब्रेन को मार्क करें, लंग्स, एल्वियोलाई, ब्रोंक्यूल्स, ठीक है, एंड ब्रोंकस। रेस्पिरेटरी सिस्टम के डायग्राम को इंपॉर्टेंट मार्क कर दें आपसे, ठीक है। नेक्स्ट डायग्राम पर जाइए आप।
ये डायग्राम ब्रीथिंग का है, इसमें इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन को शो किया गया है। इस डायग्राम में इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन को शो किया गया है, ठीक है। जो ए डायग्राम है उसमें इंस्पायरेशन है और जो बी डायग्राम है उसमें एक्सपायरेशन है। नेक्स्ट, स्क्रीन पे जो डायग्राम आ रहा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको मार्क करना है। Exchange of gases at the alveolus and the body tissue with blood and transport of oxygen and carbon dioxide. Alveolus को मार्क करें। एल्वेओलस में partial pressure of oxygen one zero four, one hundred four M M H G है। Partial pressure of carbon dioxide है फोर्टी एम एम एच जी, इसलिए ऑक्सीजन पल्मोनरी वेन में डिफ्यूज़ कर गई, ठीक है। पल्मोनरी वेन से हार्ट में गई और फिर हार्ट से ये सिस्टमिक आर्टरी में आ रही है और यहाँ पे partial pressure, partial pressure of oxygen है ninety five M M H G और partial pressure of carbon dioxide है फोर्टी एम एम एच जी। उसके बाद बॉडी टिश्यू में गैस एक्सचेंज हुआ और वेंस में पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन है फोर्टी एम एम एच जी और partial pressure of carbon dioxide है forty five M M H G. उसके बाद हार्ट में और हार्ट से फिर ये लंग्स में जाता है। इस डायग्राम को मार्क कर लें, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट डायग्राम है, इसको इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में डायग्राम रखें। इस डायग्राम को इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में रखा जाएगा। नेक्स्ट, इस पर जो डायग्राम स्क्रीन पर आ रहा है वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको मार्क करें। मैंने भी देखा था कि आपने पहला वाला मार्क नहीं किया, लेकिन इसको ज़रूर मार्क करें। इसमें क्वेश्चन ये आता है कि जो गैस एक्सचेंज होता है लंग्स में, उसमें कितनी लेयर शामिल हैं, उसमें कितनी लेयर इन्वॉल्व हैं। तो देखिए उसमें एक लेयर होती है स्क्वैमस एपिथेलियम की, वन सेल थिक, उसके बाद बेसमेंट मेम्ब्रेन, उसके बाद एंडोथेलियम, तीन लेयर इन्वॉल्व हैं। मैंने नंबर भी डाल दिया वन टू एंड थ्री, ठीक है। ये क्वेश्चन, ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मिस मत कीजिएगा, ठीक है। तो इस डायग्राम में पूछा जाता है कि जो गैस एक्सचेंज होता है उसमें कितनी लेयर इन्वॉल्व हैं, तो तीन लेयर इन्वॉल्व, इन्वॉल्व होती हैं। नंबर एक स्क्वैमस एपिथेलियम एल्वोलाई की, उसके बाद बेसमेंट सब्सटेंस है, उसके बाद एंडोथेलियम ऑफ ब्लड कैपिलरी की है। नेक्स्ट डायग्राम देखते हैं कौन सा आता है स्क्रीन पर। नेक्स्ट डायग्राम है ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व का। तो ये डायग्राम जो है ये ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व का है। इसमें ये दिखाया गया है कि पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन जब फोर्टी एम एम एच जी होता है तो लगभग सेवेंटी परसेंट हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ सेचुरेटेड हो जाती है। नेक्स्ट डायग्राम देखें आप। नेक्स्ट डायग्राम है, नेक्स्ट डायग्राम आ रहा है यहाँ पे representation of form element in blood. RBC हैं, प्लेटलेट्स, इओसिनोफिल, बेसोफिल है, न्यूट्रोफिल है, मोनोसाइट, बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट। ठीक है, इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट कोई डायग्राम नहीं है, इसलिए इस डायग्राम को हम छोड़ देते हैं। नेक्स्ट डायग्राम की तरफ आते हैं। Blood group and donor compatibility का डायग्राम है। ठीक है, इस डायग्राम को भी आप पास कर दें। नेक्स्ट डायग्राम देखते हैं हम। हार्ट का डायग्राम आ रहा है। हार्ट के डायग्राम में ये स्टडी के लिए ठीक है। इसमें पोजीशन देखें आप साइनो एट्रियल नोड की और एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड की। कॉर्डी टेंडिनी को मार्क कर लें, bundle of His. Next, next diagram देखें आप, ईसीजी का डायग्राम, ये इंपॉर्टेंट डायग्राम है। इसमें पी वेव, क्यूआरएस और टी वेव के बारे में पूछा जाता है। पी ऑरिकल डिपोलराइजेशन को शो कर रही है, क्यूआरएस वेंट्रिकल डिपोलराइजेशन को, और टी वेव जो है वो वेंट्रिकल के रिपोलराइजेशन को शो कर रहा है। देखिए पी क्यू आर एस है ना, पी वेव शो कर रही है, पी वेव क्या शो कर रही है? Auricle systole, Q R S ventricle systole, और टी वेव जो है वो रिपोलराइजेशन को रिप्रेजेंट कर रही है। तो P wave auricle depolarization, Q R S ventricle depolarization और टी वेव शो कर रही है वेंट्रिकल रिपोलराइजेशन। यस, ये डायग्राम तो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें कैपिलरी को मार्क करें आप, राइट, और आर्टरी में स्मूथ मसल्स को मार्क कीजिए, ल्यूमेन को, और इसी तरह से वेन में स्मूथ मसल्स और ल्यूमेन को मार्क कीजिए। वेना कवा, वेना कवा जो है वो राइट ऑरिकल में ब्लड को लेके जाती है, और पल्मोनरी आर्टरी लंग्स में ब्लड को लेके जाती है, और लंग्स से पल्मोनरी वेन है ना लेफ्ट ऑरिकल में ब्लड को लेके आती है। लेफ्ट ऑरिकल से ब्लड जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड जाता है डोर्सल एओर्टा में सिस्टमिक आर्क के थ्रू, ठीक है, और डोर्सल एओर्टा से पूरी बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में चला जाता है। ये ब्लड सर्कुलेशन का डायग्राम है, बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है। इसमें ध्यान देना स्मूथ मसल्स को, वेना कोवा पूरी बॉडी से ब्लड को लेकर राइट ऑरिकल में जाती है। राइट ऑरिकल से ब्लड जाता है ट्राइकस्पिड वाल्व के थ्रू राइट वेंट्रिकल में। राइट वेंट्रिकल से ब्लड जाता है पल्मोनरी, पल्मोनरी एओर्टा में, और जो यहाँ पे वाल्व होता है उसका नाम है semi lunar valve. Pulmonary aorta से ब्लड जाता है लंग्स में, लंग्स में ब्लड का ऑक्सीजनेशन होता है और ऑक्सीजनेटेड ब्लड पल्मोनरी वेन के थ्रू आता है लेफ्ट ऑरिकल में, लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल में। यहाँ पे कौन सा वाल्व है? बाइकस्पिड वाल्व है। लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड जाता है सिस्टमिक आर्क में और सिस्टमिक आर्क से डोर्सल एओर्टा के द्वारा बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स में जाता है। नेक्स्ट डायग्राम देखते हैं कौन सा आ रहा है स्क्रीन पर। ये ह्यूमन यूरिनरी सिस्टम का आ रहा है, ह्यूमन यूरिनरी सिस्टम का आ रहा है। हम्म, ह्यूमन यूरिनरी सिस्टम का, इसमें मेटानेफ्रिक किडनी हमें शो हो रही है, मेटानेफ्रिक किडनी है और किडनी के ऊपर कौन सी ग्लैंड है? एड्रीनल ग्लैंड है। ठीक, किडनी के दो भाग हैं, कॉर्टेक्स आउटर पार्ट है और मेडुला इनर पार्ट है। इंफीरियर वेना कोवा, ठीक है, इंफीरियर वेना कोवा जो है किडनी से ब्लड को कलेक्ट करती है, ठीक है, और रीनल आर्टरी किडनी में ब्लड को सप्लाई करती है। नेक्स्ट डायग्राम देखते हैं कौन सा आ रहा है। नेक्स्ट डायग्राम में लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन ऑफ किडनी है, ठीक है, long, longitudinal section of kidney. Kidney के देखिए दो पार्ट हैं, कॉर्टेक्स है, एक मेडुला है। मेडुला में पिरामिड है, पिरामिड किसमें खुल रहे हैं आके? माइनर कैलिक्स में, जो कि फिर मेजर कैलिक्स में खुलता है। दो पिरामिड के बीच के भाग कहते हैं renal, renal column of Bertini कहते हैं। Minor calyx open to the major calyx and major calyx open to the renal pelvis, और रीनल पेल्विस यूरेटर में ओपन होती हैं। नेक्स्ट डायग्राम देखें हम। नेक्स्ट डायग्राम है नेफ्रॉन का, ठीक है। नेक्स्ट डायग्राम किसका है? नेफ्रॉन का है, ठीक है। इसमें वासा रेक्टा को मार्क कर लीजिए, ये जस्टा मेडुलरी नेफ्रॉन है, जस्टा मेडुलरी नेफ्रॉन है, इसमें वासा रेक्टा को मार्क कीजिए आप। बॉमन कैप्सूल को, ग्लोमेरुलस को, एफरेंट आर्ट्रियोल और इफरेंट आर्ट्रियोल को मार्क कर लीजिए आप इसमें, ठीक है। नेक्स्ट डायग्राम देखते हैं कौन सा आ रहा है स्क्रीन पर। नेक्स्ट डायग्राम है मेल पीजेंट बॉडी का। नेक्स्ट डायग्राम है मेल पीजेंट बॉडी का। इसमें एफरेंट आर्ट्रियोल ब्लड को लेके जा रही है और इफरेंट आर्ट्रियोल उसमें ब्लड को वापस लेके आ रही है। बॉमन कैप्सूल में अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होता है, है ना। मेलपीजियन बॉडी को रीनल कार्पसल्स भी कहते हैं। नेक्स्ट डायग्राम हम देखते हैं। नेक्स्ट डायग्राम इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क करें।
इसमें देखिए बाइकार्बोनेट का रीएब्जॉर्प्शन जो हो रहा है पीसीटी में भी है और डीसीटी में भी है। हाइड्रोजन आयन डिफ्यूज है ना, hydrogen ion secrete from blood to nephron किसमें हो रहा है? पीसीटी में और डीसीटी में। इसको मार्क करें आप। हाइड्रोजन आयन जो है पीसीटी और डीसीटी में सिक्रीट होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, sodium chloride NaCl reabsorb from PCT, NaCl reabsorb from DCT जो कि कंडीशनल है, और फिर असेंडिंग लिम्ब में भी एनएसीएल का रीएब्जॉर्प्शन होता है। Next, nutrient absorb from PCT, water का पैसिव एब्जॉर्प्शन कहाँ पे है? पीसीटी में भी है, डिसेंडिंग लिम्ब में है, उसके बाद डीसीटी में कंडीशनल है और फिर कलेक्टिंग डक्ट में है। ठीक है, नेक्स्ट डायग्राम हम देखते हैं स्क्रीन पर कौन सा आता है। काउंटर करंट मैकेनिज्म डायग्राम आ रहा है, काउंटर करंट मैकेनिज्म। इसमें आप ये देखिए कॉर्टेक्स में ऑस्मोलरिटी कितनी है? थ्री हंड्रेड ऑस्मोल, फिर आउटर मेडुला में सिक्स हंड्रेड है और फिर इनर मेडुला में नाइन हंड्रेड से लेकर ट्वेल्व हंड्रेड तक है। काउंटर करंट मैकेनिज्म में एनएसीएल इन्वॉल्व है, यूरिया इन्वॉल्व है और plus water. Counter current mechanism में एनएसीएल, यूरिया और वाटर इन्वॉल्व है। नेक्स्ट डायग्राम देखते हैं, मसल्स का है, मसल्स फाइबर का है। ठीक है, इसमें फैसिकल को मार्क कर लीजिए, मसल्स बैंड को और सार्कोलेमा को और ब्लड कैपिलरी को। नेक्स्ट डायग्राम है, इसमें सार्कोमेयर को मार्क कीजिए आप एंड एच जोन को, I band and Z line. ठीक है, नेक्स्ट डायग्राम देखिए, ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क कर लें। एक्टिन फिलामेंट है, F actin, tropomyosin, troponin. Troponin पर कैल्शियम बाइंडिंग साइट्स होती हैं। मायोसिन में देखिए इसके हेड पर एक्टिन बाइंडिंग साइट्स हैं दो, और दो हैं एटीपी बाइंडिंग साइट्स। इसको मार्क कर लें, क्रॉस आर्म कहते हैं इसको हम। नेक्स्ट, नेक्स्ट डायग्राम देखते हैं हम, मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन का है। नेक्स्ट स्केल का डायग्राम स्क्रीन पर आ रहा है।
इसमें कुछ मेन बोन्स हैं, उनको मार्क कर लें आप। एक तो हाइट बोन जो है किसी भी दूसरी बोन से अटैच नहीं होती है। Occipital condyle, temporal bone, frontal bone, sphenoid bone, ethmoid bone, zygomatic bone, maxilla bone. Next spinal cord है। स्पाइनल कॉर्ड में सर्वाइकल कर्व और लंबर कर्व, ये दोनों कर्व बाद में डेवलप होते हैं। जब बर्थ होता है उसका थोरेसिक कर्व होता है और सैक्रल कर्व होता है। इनको मार्क कर लें। इसकी स्टडी आप पहले कर चुके हैं। मैंने बताया था स्पाइनल कॉर्ड की, स्पाइनल कॉर्ड का जो लास्ट पार्ट होता है उसे क्या कहते हैं, फिलम टर्मिनल कहते हैं। स्पाइनल कॉर्ड का जो लास्ट पार्ट होता है उसे कहते हैं फिलम टर्मिनल। आर्म है, क्लेविकल बोन को मार्क करें जिसे कॉलर बोन भी कहते हैं। स्कैपुला पेक्टोरल गर्डिल की मेन बोन, ह्यूमरस, फिर रेडियस अल्ना। इसमें देखिए रेडियस कौन सी, अल्ना कौन सी, इसको पहचान लीजिए आप। अल्ना कौन सी है, रेडियस कौन सी है। रेडियस वो है जो बाहर की तरफ है, थंब की तरफ है, ठीक है। कार्पल बोन और उसके बाद है मेटाकार्पल और फ्लेंजेस है, ठीक है। नेक्स्ट लेग की बोन्स नज़र आ रही हैं सामने। कॉक्सल बोन, कॉक्सल बोन में एलियम, इशियम और प्यूबिस होती है। कॉक्सल बोन में एलियम, इशियम और प्यूबिस होती है। फीमर, उसके बाद पटेला बोन को मार्क करें। पटेला सीसामाइड बोन है, पटेला सीसामाइड बोन है, फिर टीबिया और फिबुला, ठीक है। Tarsal, metatarsal and phalanges, tarsal, metatarsal and phalanges. Bones के बारे में आप दूसरे वीडियो में पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं नर्व सेल्स। स्क्रीन पे जो डायग्राम है वो न्यूरॉन सेल का है। न्यूरॉन सेल में ये आता है कि निसल ग्रेनुल्स एब्सेंट होते हैं, ठीक है। तो निसल ग्रेनुल्स साइटॉन पाए जाते हैं, डेंड्राइट में पाए जाते हैं, लेकिन एक्सॉन में एब्सेंट होते हैं। श्वान सेल है ना, श्वान सेल यूनिन्यूक्लिएट होती है और जहाँ पे श्वान सेल इंटरप्टेड होती है उसे नोड ऑफ रेनवियर कहते हैं, उसे हम नोड ऑफ रेनवियर कहते हैं, ठीक है। साइनेप्टिक नॉब में साइनेप्टिक वेसिकल होता है जो कि एसिटिल कोलिन है, एसिटिल कोलिन। नेक्स्ट स्क्रीन पे जो इस पर डायग्राम है एक्सॉन टर्मिनल एंड साइनेप्सिस का, एक्सॉन टर्मिनल फिर साइनेप्टिक वेसिकल है। साइनेप्टिक वेसिकल में एसिटिल कोलिन होता है, acetyl choline, pre synaptic membrane, ठीक है, और फिर पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन के बीच में साइनेप्टिक क्लेफ्ट है, ठीक है, और पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन पर रिसेप्टर्स भी होते हैं। तो साइनेप्टिक वेसिकल जब एसिटिल कोलिन निकलता है जो कि साइनेप्टिक क्लेफ्ट में आके भर जाता है, इसी के साथ साथ इम्पल्स भी आ जाते हैं, और फिर इम्पल्स साइनेप्टिक क्लेफ्ट से रिसेप्टर पर चले जाते हैं, रिसेप्टर से नेक्स्ट न्यूरॉन पर ट्रांसफर हो जाते हैं, और एसिटिल कोलिन जो होता है एसिटिल कोलिन एरेज एंजाइम के द्वारा डिस्ट्रॉय हो जाता है। जब तक एसिटिल कोलिन डिस्ट्रॉय नहीं होता नेक्स्ट इम्पल्स के अंदर से ट्रांसमिट नहीं हो सकता है, जिसे हम साइनेप्टिक डिले कहते हैं। नेक्स्ट, ब्रेन का डायग्राम सामने आ रहा है आपके स्क्रीन पर। सेरिब्रम है और सेरिब्रल हेमिस्फीयर, उसके बाद पैराइटल लोब, फिर उसके बाद ऑक्यूपिटल लोब है। ब्रेन के डायग्राम में दो सिर्फ सेरिब्रल एक्विडक्ट को मार्क कीजिए, cerebral aqueduct, corpus callosum, thalamus and hypothalamus को मार्क कीजिए। इसी तरह से पॉन्स वेरोली और मेडुला को मार्क कीजिए। नेक्स्ट पॉइंट, ब्रेन की कैपेसिटी कितनी होती है? One four five zero C C, one four five zero C C. Reference section का डायग्राम आ रहा है स्क्रीन के ऊपर, रेफरेंस सेक्शन डायग्राम है। ओके, नेक्स्ट डायग्राम देखते हैं हम। आइस का डायग्राम आ रहा है इस वक्त स्क्रीन पर। स्क्रीन पर आइस का डायग्राम है, इसमें एक्वस चैम्बर को मार्क करें, कॉर्निया, आइरिस और विट्रस चैम्बर को मार्क कीजिए, स्केलरा, कोराइड और रेटिना। सबसे बाहर कौन सी लेयर होती है? स्केलरा, फिर कौन सी होती है? कोराइड, फिर कौन सी होती है? रेटिना। नेक्स्ट, लेंस कौन सी प्रोटीन का बना होता है? लेंस जीन क्रिस्टलाइन प्रोटीन का बना होता है। नेक्स्ट, इसमें मार्क करें मैलिस, इंकस और स्टेपिस को, मैलिस, इंकस और स्टेपिस को मार्क करें। नेक्स्ट, डायग्राम काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Scala vestibule, scala media and scala tympani, ठीक है। स्केला मीडिया में बेसिलर मेम्ब्रेन के ऊपर ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई है जिसमें हेयर सेल्स हैं, ठीक है, जो कि ऑडिटरी इम्पल्स को, है ना, जो कि ऑडिटरी इम्पल्स को, है ना, केमिकल इम्पल्स में कन्वर्ट कर देती हैं। रीजनल मेम्ब्रेन को मार्क करें एंड बेसिलर मेम्ब्रेन को। नेक्स्ट डायग्राम देखें, एंडोक्राइन का डायग्राम है। उसके बाद ये पिट्यूटरी ग्लैंड का डायग्राम आ रहा है स्क्रीन के ऊपर। पिट्यूटरी ग्लैंड के डायग्राम में एक चीज़ मार्क करना है आपको, हाइपोथैलेमस और पोर्टल सर्कुलेशन, ठीक है, पोर्टल सर्कुलेशन मार्क करना है। नेक्स्ट, ये डायग्राम जो स्क्रीन पर है थायराइड का है, ठीक है, और पैराथायराइड का है, थायराइड और पैराथायराइड का, पैराथायराइड का। नेक्स्ट डायग्राम आ रहा है किडनी का। किडनी के ऊपर कौन सी ग्लैंड है? एड्रीनल ग्लैंड है। एड्रीनल कॉर्टेक्स बाहर का पार्ट होता है, एड्रीनल मेडुला इनर पार्ट होता है। देखिए एड्रीनल मेडुला इनर पार्ट है, एड्रीनल कॉर्टेक्स आउटर पार्ट है। नेक्स्ट, नेक्स्ट डायग्राम देखते हैं कौन सा आता है डायग्राम। हार्मोन की मैकेनिज्म का डायग्राम है, हार्मोन की मैकेनिज्म का डायग्राम है। ये डायग्राम स्क्रीन पर हार्मोन की मैकेनिज्म का है। हार्मोन जैसे एफ एस एच, मतलब स्टेरॉइड हार्मोन जो होते हैं, सॉरी हार्मोन जो है ये एफ एस एच है, ग्लाइकोप्रोटीनस हार्मोन है। तो एफ एस एच जो ग्लाइकोप्रोटीनस हार्मोन है, तो सेल मेम्ब्रेन पर, ओवरी की सेल मेम्ब्रेन पर रिसेप्टर होते हैं जो कि एफ एस एच को रिसीव कर लेते हैं। जब ये रिसेप्टर हार्मोन रिसीव कर लेते हैं, है ना, एफ एस एच को, तब सेकेंड मैसेंजर साइक्लिक एम पी या कैल्शियम आयन एक्टिव हो जाता है और साइक्लिक एम पी या कैल्शियम आयन के एक्टिव होने पर बायोकेमिकल प्रोसेस शुरू हो जाता है और फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स स्टार्ट हो जाता है। फिर सुनिए, हार्मोन है ग्लाइकोप्रोटीनस, नाम है एफ एस एच। तो ओवरी की सेल मेम्ब्रेन पर रिसेप्टर होते हैं, वो रिसेप्टर हार्मोन को रिसीव कर लेते हैं, उसके बाद सेकेंडरी मैसेंजर को एक्टिवेट करते हैं, जनरेट करते हैं। सेकेंडरी मैसेंजर जनरेट होता है साइक्लिक एम पी या कैल्शियम आयन। ये बायोकेमिकल रेस्पॉन्स परफॉर्म करते हैं और उसके बाद फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स शुरू हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट डायग्राम है हार्मोन की मैकेनिज्म का ही डायग्राम है ये।
हार्मोन जो कि स्टेरॉइड के बने होते हैं, जैसे एस्ट्रोजन हार्मोन है, वो यूटेराइन सेल मेम्ब्रेन से डिफ्यूज़ होकर सीधे न्यूक्लियस के अंदर पहुंचता है। न्यूक्लियस में रिसेप्टर होता है जो हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनाता है, जो कि हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनाता है। हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स डीएनए पहुंचता है और डीएनए को एक्टिवेट करता है और उससे मैसेंजर आरएनए बनता है, मैसेंजर आरएनए से प्रोटीन बनती है, प्रोटीन से फिर टिश्यू का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है, और डिफ्रेंशिएशन शुरू हो जाता है, ठीक है। इसको मार्क कर लें, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट, स्क्रीन पर ट्वेल्थ क्लास के डायग्राम आ रहे हैं, इनको आप छोड़ दें। नेक्स्ट, ये अमीबा में बाइनरी फिजन का डायग्राम है और इसमें बडिंग का डायग्राम है, इसको भी छोड़ दें। फिर डायग्राम है क्लेमाइडोमोनास की जूस्पोर का, जो कि आइसोगैमस है। जेम्यूल का डायग्राम है, इसको आपको मार्क करना है। जेम्यूल में मोनोएक्सोन स्पिक्यूल्स हैं और जेम्यूल के अंदर आर्कियोसाइट सेल्स हैं जो कि टोटीपोटेंट हैं। जेम्यूल का फॉर्मेशन फ्रेश वाटर स्पंज और कुछ मैराइन स्पंज भी करते हैं। कोनिडिया का फॉर्मेशन स्टेरिग्मा पे होता है। कोनिडिया फॉर्मेशन स्टेरिग्मा पे होता है। कोनिडिया फॉर्मेशन पे होता है स्टेरिग्मा पर, ठीक है। उसके नीचे क्या होता है? मैटुली, मैट्यूली, और उसके नीचे होता है कोनिडियोफोर। फिर देखिए कोनिडियोफोर पर मैटुली और मैटुली के ऊपर क्या है? स्टेरिग्मा, और स्टेरिग्मा पर क्या है? कोनिडिया का फॉर्मेशन होता है। कोनिडिया किस क्रम में लगे हैं? बेसिपिटल मैनर में लगे हुए हैं। कोनिडिया बेसिपिटल मैनर में लगे हुए हैं, ठीक है। कोनिडियोफोर, मैटुली, स्टेरिग्मा और साथ कोनिडिया। नेक्स्ट डायग्राम देखते हैं हम।
जिसकी भी डायग्राम है कोनिडिया का, ये पेनिसिलियम फंजाई में शो किया गया है। नेक्स्ट स्क्रीन पर डायग्राम है ट्यूबर का। ये क्वेश्चन आता है कि ट्यूबर में जो आइज़ होती हैं उसे क्या कहते हैं? आइज़ को हम एक्सिलरी बड कहते हैं, आइज़ को एक्सिलरी बड कहा जाता है। नेक्स्ट डायग्राम पर आ जाइए, जिंजर का है, इसमें मार्क करें आप एडवेंटिशियस रूट्स को और बड को एंड नोट्स को। ये डायग्राम भी आ चुका है। नेक्स्ट है हम देखते हैं ऑफसेट का डायग्राम है, उसका, एडवेंटिशियस बड्स हैं ब्रायोफिलम लीफ में, इसको मार्क कर लें। देखिए ब्रायोफिलम लीफ को मार्क करें और फिर ये बुलबुल के द्वारा एग्यो में होता है, एग्यो के डायग्राम को मार्क कर लीजिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट डायग्राम देखें आप, ऑफसेट में इकॉर्निया आता है। इकॉर्निया को वाटर हाइसेंथ भी कहते हैं, इसे टेरर ऑफ बंगाल भी कहते हैं, क्योंकि ये वाटर से सारी ऑक्सीजन को कंज्यूम कर लेता है। ओके, उस प्लांट का नाम बताइए जिसमें सीड वेबिलिटी टेन थाउजेंड ईयर्स की है। ल्यूपिन है ना, क्या नाम है इसका? ल्यूपिन। और उस प्लांट का नाम बताइए जिसमें सीड वेबिलिटी टू थाउजेंड ईयर्स की है। फोनिक्स डक्टाइलीफेरा, फोनिक्स डक्टाइलीफेरा। ऐसा कौन सा प्लांट है जो मोनोकार्पिक है एंड पेरिनियल है? बैम्बू। बैम्बू मोनोकार्पिक भी है और पेरिनियल भी है, ठीक है। वो कौन सा प्लांट है जिसमें फ्लावरिंग भी अगर होती है तो ट्वेल्व ईयर्स के बाद होती है? नीला कुरंजनी, Strobilanthes kunthiana. Types of gamete का डायग्राम है स्क्रीन पर। आइसोगैमीट ऑफ क्लेडोफोरा मार्क कर लें इसको, आइसोगैमीट ऑफ क्लेडोफोरा को मार्क करें। फिर हेट्रोगैमीट ऑफ फ्यूकस, एल्गी है फ्यूकस। हेट्रोगैमीट्स ऑफ होमोसेपियंस, ह्यूमन बींग्स के हैं, एक स्पर्म है और एक क्या है, ओवम है। नेक्स्ट डायग्राम देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट डायग्राम है। इसमें आप कारा के सेक्स ऑर्गन को मार्क करें। फीमेल सेक्स ऑर्गन को नोक्यूल कहते हैं और मेल सेक्स ऑर्गन को ग्लोब्यूल कहते हैं।
कॉकरोच के डायग्राम को मार्क करें, मेल कॉकरोच और फीमेल कॉकरोच। मेल कॉकरोच में एनल स्टाइल होता है और फीमेल कॉकरोच में एनल स्टाइल नहीं होता है। फीमेल कॉकरोच की ओवरी में आठ ओवरीओल्स होते हैं। नीचे जो डायग्राम दिया है जिसमें मैंने अभी मार्क किया है, ये स्वीट पोटैटो का है और ये बाइसेक्सुअल है। स्वीट पोटैटो का फ्लावर बाइसेक्सुअल होता है। स्वीट पोटैटो का फ्लावर कैसा है? बाइसेक्सुअल है। जो इंपॉर्टेंट डायग्राम है मैं मार्क करा रहा हूँ आपको, वह है मार्केंशिया का। मार्केंशिया का गैमेटोफाइट है ना, यूनिसेक्सुअल है, मतलब डायशियस है। फीमेल थैलस देखें, आर्चिगोनियोफोर को मार्क करें और एंथ्रीडियोफोर को मार्क करें, ठीक है। मेल फीमेल की पहचान बहुत कायदे से कर लें इसमें। नेक्स्ट, स्क्रीन पर क्रोमोसोम्स के नंबर हैं, इसमें से आप ह्यूमन बीइंग के, हाउस फ्लाई के और फ्रूट फ्लाई के और याद कर लें, और मेज़ के। नेक्स्ट डायग्राम देखें आप, प्लेसेंटेशन डायग्राम देखें आप। प्लेसेंटेशन देखें, marginal placentation, few kinds of fruit showing seed. तो ये डायग्राम जो है वो लेग्यूम का है, एस से सीड है, पी से पेरिकार्प है, और फ्रूट कौन सा है ये लेग्यूम, पॉड जिसे बोलते हैं हम। ये पॉड का डायग्राम है, पॉड। उसके बाद ये सिलिक्वा का डायग्राम है, पैराइटल प्लेसेंटेशन है, ठीक है। और लास्ट डायग्राम जो है पीपो का है, कुकुरबिट्स का, ठीक है। नेक्स्ट देखें आप डायग्राम, फीमेल फ्लावर है, स्टेमन है। स्क्रीन में जो डायग्राम आ रहा है इसको मार्क करें। इसमें एंथर का डायग्राम है, ये पैराइटल लेयर को शो किया गया है, एपिडर्मिस, एंडोथीसियम, मिडिल लेयर और टेपिटम। टेपिटम की सेल अदर सेल से बड़ी होती हैं, टेपिटम पॉलीप्लॉइड है और टेपिटम की पॉलीप्लॉइड कंडीशन एंडोमाइटोसिस द्वारा डेवलप होती है। नेक्स्ट डायग्राम है उसमें स्टोमियम को मार्क करें आप, स्टोमियम को मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। और फिर पॉलिन ग्रेन, पॉलिन ग्रेन हैप्लॉइड होते हैं, पॉलिन ग्रेन कैसे होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं। नेक्स्ट, ये पॉलन ग्रेन डायग्राम है, ना देखिए डेवलपमेंट मेल गैमेटोफाइट का है, इसमें एसिमेट्रिकल स्पिंडल फाइबर बनना है, इसको मार्क कर लीजिए आप, ठीक है। एसिमेट्रिकल स्पिंडल फाइबर बनना है और पॉलन ग्रेन कैसे बाई सेल स्टेज में, जिसमें एक वेजिटेटिव सेल है और एक जनरेटिव सेल है। बाद में जनरेटिव सेल से दो मेल गैमेट बनते हैं और वेजिटेटिव सेल से पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट डायग्राम है बी प्रोडक्ट, है ना, हनी बी के प्रोडक्ट का डायग्राम है, ठीक है। नेक्स्ट डायग्राम देखिए आप, ये आता है फीमेल गैमेटोफाइट का। इसमें आप लास्ट डायग्राम को मार्क करें जहाँ लिखा है माइक्रोपाइलर एंड और चैलेजल एंड, ठीक है। ये फीमेल गैमेटोफाइट डायग्राम है, एंटीपोडल सेल की संख्या तीन है और पोलर न्यूक्लियर की संख्या दो है और साइनर्जिड सेल की संख्या दो और एक्स सेल की संख्या एक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट डायग्राम देखते हैं हम। यहाँ पे डायग्राम कंप्लीट हो जाते हैं, बाकी डायग्राम जो है नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, wish you all the best. आप मेरी वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी करें। Thank you.